सब गाना सुम कि आप लोग को पता चल गया हो कि आज की वीडियो है वो है पिंक लिप्स के ओपर अब चाहे लड़का हो या लड़की हो चाहे पोई अब या कुछ टाइम पहले मेरे लिप्स पी थोड़े से डार्फ होने लगे तो यसी क्या चीज थी जो मैंने करी वो सारी चीजे मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं और यार जितनी वी चीजे मैंने फॉलो करी थी इस चीज की गैरेंटे कि उनसे किसी से भी कुछ सारी चीजे नैचुरल है एक चीज का डिफ्रेंस आसकता है कि किसी को tourikion दिखने थोड़ा ताइम लग सकता है किसी का रिजर्ट सिर्फ महिने में आ सकता है तो रिजर्ट में डिफ्रेंस आ सकता है बट इस चीज की गैरेंटी है कि اगर जो यह जो आपको आज रूटीन बताने वाला हूँ जो चीजे बताने वाला हूँ नेचरल अगर जो आप उनको फोलो करोगे तो आपको Instagram और Snapchat के filters यूज नहीं करने मुड़ेंगे तो चलो बिनना किसी विलम के इस वीडियो को प्रारम करते हैं let's get started यह सबसे पहले बात करेंगे कि क्या causes है यानि कि क्या reason है जिसके वह से आपके इस दृब्स वह दार्क होने लग जाते हैं और बहुत सारे आप लोग smoking करते हो तो उसके अंदर होता है nicotine और तार जिस जो कि क्या करता है basically आपके blood vessels को shrink कर देता है और उससे blood flow कम हो जाता है और यार यह चीज जो है ultimately आपके lips के कलर को dark बना देती है साथ के साथ कुछ लोग केस में gums जो होते हैं उनको भी dark बना देती है अब जो दूसरा reason है sun damage जैसे कि हमारे face पर tan होना लग जाता है जब हम धूप में बहुत जादा exposed होते हैं similarly हमारे lips भी जो है tan होने लग जाते हैं अगर जो हम धूप में बहुत जादा गूम रहे होते हैं अब जो third reason है वो है lack of care यानि कि आप अच्छे से care नहीं कर रहे हो अपके lips के अब जैसे कि आपके face पर जब भी कोई oil जमा हो जाता है तो आप उसको face wash से clean कर देते हो अगर जो dead skin होने लग जाती है तो आप उस पे face pack लगाते हो अपने skin पर या फिर आप scrub लगाते हो लेकिन 99% लोग ऐसे है जो सिर्फ face का ख्यार रख लेते हैं लेकिन अपने lips का ख्यार नहीं रखते हैं जब आपके lips पर dead cells जमा होने लग जैते हैं या फिर tan होने लग जैते हैं तो आप अपने lips care के लिए कुछ भी नहीं करते हैं तो basically जब आपके lips पर dead skin cells जमा होने लग जाते हैं तो आपकी जो लिप्स को original color है वो खराब हो जाता है। वो dark होने लग जाता है। अब जो चोथा reason है जो fourth reason है जिसकी वजए से आपके lips dark हो रही है वो है जता चाए है जता coffee भी है. अब यह जता चाए जरन कोफी अकर जो पी रहे ह坐 आपकी जो लिप्स हैं वो डेमेग हो सकते हैं क्योंकि उसके अंदर होता है दियॉलिटिक और वह एक एसी चीज है जो किあके बोडी के पानी को सोक लेता है श्रिंख कर लेता है और जिससे अन्टिमाट्री आपकी जो लिफ्स है। साथ के साथ वो आपके लिप्स को डल भी करता है सो अब एक लिप केर रूटिंग मैंने बनाया है जो कि आप फोलो कर सकते हो काफी जादा इंप्रेसिव है, काफी जादा इफेक्टिव है अब इसमें आपको बेसिकली 3 से 5 लीटर तक पानी पीना है रोज ताकि आपके लिप्स हैं, वो ड्राय ना हो, ग्लोसी रहे दूसी चीज यह है कि आपको लिप्बाम का बहुत जादा ध्यान रखना है कोई भी प्रोड़क्ट जो कि आप लेंगे अपने लिप पर लगाने के लिए मेक शूर उसके अंदर केमिकल जैसे की मिथाइल पेरबेन, पोली पेरबेन, डाइज या फिर इस तरीके को कोई भी केमिकल ना हो क्योंकि मार्केट में बहुत सारे ऐसे लिप्बाम होते हैं जो कि बेसिकली बहुत अच्छी खुश्बू के साथ आते हैं उसके अंदर artificial color होता है, जब आप उसको लगा होगे तो काफ़े ठंडा फील होता है लेकिन short term में उसमें बहुत अच्छा लगता है, लेकिन long term में वो आपके लिप के जो natural color है उसको खराब कर देता है फिर एक चीज और आपको देगनी है, वो यह है कि जो भी आप lip balm लो, make sure उसको जो SPF है, वो 40 प्लस हो क्योंकि normally आप अपने face के लिए सुंस्क्रीन लेने तो है अच्छे SPF वाली, लेकिन lip balm का भी एक SPF होता है, तो make sure आप वो SPF ज़रूर देखे अब यार एक habit और आपको develop करनी है, वो यह है कि जब भी आप कुछ oil खा रहे हो, पूरी खा रहे हो, या भार को कुछ junk food खा रहे हो, तो ऐसे टाइम पर जो oil हो आपके lips पर जमा हो जाता है, तो यह चीज आपको एक habit बनानी है, कि tissue paper से बार बार आपको अपने lips को clean करना है, क्योंकि जब तक oil आपके lips पर जमा होता रहेगा, आपके lips है वो उतनी ही जादा dull होते रहेगा, so बात आती है home remedies की, जो की आपको follow करने है, और जो मैं follow करता हूं अपने lips को, जो है natural color maintain करने के लिए, अब आपको लेना है 8 tablespoon beetroot का juice, और उसमें आपको 3-4 mint leaves जालने है, उसके आपको yeast का जो mixture है, तीनों चीजों का mixture है, अपने lips पर circular motion में लगाना है, और इसको थोड़े time तक के लिए छोड़ देना है, जब तक कि आपके lips naturally इसको absorb ना कर ले, उसके बाल आपको इसको washout करना है, अब जो दूसरी natural home remedy है, वो है बहुताद simple हो, मेरी all time favorite, आपको उसमें आपको स्लाइस नीबू लेना है, यानि कटा हुआ नीबू लेना है, उसको आपको आइबर भी यूज कर लो, बाकि जो बचा हुआ उसका पार्ट होता है नीबू का, उसको आपको उल्टागर के उसपर sugar डाल ली है, यानि चीनी डाल ली हो, उससे आपको अपने lips पर जो यानि की scrub करना है, ताकि जो dead skin cells है, आपके जो lips पर जो dead skin cells है, वो रिभू हो सके और एक जो natural color है, आपके जो lips का वापिसा सके, अब जो third and final home remedy है, उसमें आपको यूज करना है शहद यानि की honey, तीन मिनट तक आपको circular motion में अपने lips पर honey लगाना है, और एक natural moisturizer है, जो कि आप आपके lips के color को भी बहुत जाद अच्छे natural color में maintain करता है, क्या होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इसी टैपकी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को subscribe कर देना, bell icon दवा देना, और कोई भी doubt हो, तो मुझे comment बाता सकते हो, Instagram पर follow करके मुझे DM कर सकते हो, प थाद आपके लिए